हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का BA STUDY Channel पे। हम आपके लिए लगातार एजुकेशनल वीडियोस लेकर के आ रहे हैं जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। अगर आप BA में हैं तो ये चैनल आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आज हम डिस्कस करेंगे BA 6th semester के History के पेपर नंबर सेकंड का Chapter नंबर 1 हम पढ़ने वाले हैं कि इसमें क्या है, क्या चीज़ें हैं, क्योंकि अगर आपने चैप्टर पढ़ लिया ना तो उससे चाहे आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, सारी चीज़ें कवर हो जाती हैं। तो Chapter नंबर 1 का नाम है सामाजिक धार्मिक सुधार के कारण और स्वरूप। अगर इसका आपको पीडीएफ चाहिए तो इसका पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा टेलीग्राम का, आप वहां पे चैनल ज्वाइन कर सकते हो और वहां पे आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो जाकर के, जो आपकी पढ़ाई के लिए काफ़ी इफेक्टिव होगा। ओके, तो पहली बार चैनल पे आए तो एक बार विजिट करके जरूर देखिए। If you think it is valuable तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, शेयर टू योर फ्रेंड्स जिससे कि उनकी भी हेल्प हो सके और वो भी अपने एग्जाम में अच्छे मार्क्स ला सकें। अब आइए बात करते हैं धार्मिक सामाजिक आंदोलन के जो भी चीज़ें हैं वो कारण क्या रहा है, धार्मिक सामाजिक कारण क्या रहा है। हमारा जो चैप्टर है वो है सामाजिक धार्मिक सुधार का कारण क्या रहा है, तो इनको हम समझते हैं। सबसे पहले चीज़ तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहला, अ, जो यहाँ पे टॉपिक है कि कारण क्या है, सबसे पहला राजनीतिक कारण की बात करते हैं। राजनीतिक कारण में अगर बात किया जाए तो मुगल सत्ता का पतन हो गया और अंग्रेजी शासन कायम हो गई, जिसकी आर्थिक और धार्मिक शोषण की नीतियां थी और ये ईसाई धर्म को समर्थन करते थे, तो इसलिए कई बार आंदोलन हुआ क्योंकि, अ, मुगलों का टाइम पीरियड खत्म हुआ तो इस्लामिक, अ, जो एक, अ, पूरा सिस्टम था वो भी इंडिया में क्रैश होने लग गया, हिंदू सिस्टम जो था वो भी क्रैश होने लगा, क्योंकि ईसाइयों ने ये चीज़ों का पतन करने के बाद ईसाई धर्म का समर्थन ज़्यादा करने लगे, तो इससे भी समाज में आंदोलन की स्थिति उत्पन्न हुई। दूसरा रहा है सामाजिक कारक। समाज में बहुत प्रकार की बुराइयां व्याप्त हो गई, जैसे कि शिशु वध हो गया, कन्या वध हो गया, बाल विवाह हो गया, स्त्री की दशा हो गई, विधवा इस-, अ, विवाह हो गया, सती प्रथा हो गया, पर्दा प्रथा हो गया, दास प्रथा हो गया, तरबली हो गई। इन सारी स-, अ, जो प्रथाएं हैं उनके सुधार के लिए भी समाज में कई सारे आंदोलन किया गया, तो ये भी एक कारण रहा आंदोलन का। तीसरा कारण है धार्मिक कारक। धार्मिक कारण में यह है कि जैसे कि आडंबर हो गए, अंधविश्वास है, कर्मकांड है, पुरोहितवाद हो गया, मौलवीवाद हो गया, समाज का धार्मिक शोषण हो रहा है, तो इन चीज़ों के अगेंस्ट भी कई सारे समाज सुधार आंदोलन किया गया कि ये चीज़ें समाज के लिए हमारे बेटर नहीं है, समाज के लिए ठीक नहीं है, तो इसके अगेंस्ट आंदोलन किया जाए। चौथा है आर्थिक कारक। आर्थिक कारक में अगर बात किया जाए तो अंग्रेजी शासन द्वारा आर्थिक शोषण, गरीबी, बेरोजगारी, सामाजिक कुरीतियों को इससे बल मिल रहा है। जब बेरोजगारी होगी, गरीबी होगी तो समाज में कई सारी बुराइयां जन्म लेंगी, क्योंकि लोग पैसों के लिए, अपनी जीविका चलाने के लिए बहुत सारे गलत काम करने को भी रेडी हो जाएंगे। तो ये भी कारण रहा है सामाजिक आंदोलन का कि इसके अगेंस्ट सामाजिक आंदोलन किया गया। पांचवा है आपका बाह्य कारक। बाह्य कारक क्या रहे हैं? ईसाई मिशनरीज रही, 1813 में आई, उसको अनुमति दी गई कि सरकार ईसाई धर्म की शिक्षा संस्कृति को बढ़ावा दी जाए। सब भारतीय, अ, सब देख करके भारतीयों को अपने धर्म में सुधार की आवश्यकता लगने लगी, तो उस चीज़ से भी आंदोलन किया गया। सिक्स थिंग है कि अंग्रेजी शिक्षा, अंग्रेजी शिक्षा का प्रचार प्रसार हुआ, यहाँ के लोग शिक्षित होकर के अंग्रेजी विचारकों को पढ़े तो बहुत सारी बातों का उन्हें ज्ञान हुआ, बहुत सारी नई नई चीज़ें सीखी भी। ऐसा नहीं है कि सारी चीज़ें गलत हुई, बहुत सारी चीज़ें नई नई सीखी कि लाइफ में क्या चीज़ें कर सकते हैं, कैसे लाइफ और तरीके से जिया जा सकता है, उसका अनुभव हुआ।
अब धार्मिक सामाजिक आंदोलन के सुधार का स्वरूप क्या रहा? अगर कारण तो हमने देख लिया कि कारण ये थे, इसलिए धार्मिक सामाजिक सुधार आंदोलन चलाए गए। इसके लिए स्वरूप क्या रहा? तो सबसे पहला स्वरूप रहा भारतीय संस्कृति से प्रेरित स्वदेशी। भारतीय संस्कृति से प्रेरित होकर के भी कई सारे आंदोलन किया गया, जिसमें कि आंदोलन आता है आपका जैसे यथास्थितिवाद, यानी कि बदलाव नहीं चाहते हैं, कोई सुधार की आवश्यकता नहीं है। समटाइम्स ये आंदोलन चला कि नहीं नहीं हमें ये चीज़ चाहिए ही नहीं। दूसरा है आपका पुनर्स्थापनावादी, यानी कि अपनी पूर्व या प्राचीन संस्कृति को बढ़ावा देना चाहते हैं और पाश्चात्य के विरोधी हैं, जैसे कि आर्य समाज था जिसने कहा कि वेदों की तरफ लौटो, अंग्रेजों की तरफ मत जाओ, पाश्चात्य की तरफ मत जाओ, वेदों की तरफ लौटो। तो ये भारतीय संस्कृति से प्रेरित जो आंदोलन थे उसका स्वरूप था। अब अगर बात किया जाए भारतीय संस्कृति आंदोलन से प्रेरित ना होकर के और जो आंदोलन रहे हैं उससे प्रेरित, जैसे पाश्चात्य संस्कृति से प्रेरित होकर के कौन-कौन से आंदोलन हुए, जैसे कि पहला था प्रगतिशील प्राचीन भारत और आधुनिक पाश्चात्य संस्कृति दोनों मिलकर के देश के लिए व्यवस्थित विकासशील प्रगतिशील संस्कृति चाहते थे, जैसे कि ब्रह्म समाज के राजा राम मोहन राय हो गए कि यार ठीक है हमारा भारतीय संस्कृति बहुत अच्छा है, लेकिन अगर ब्रिटिशर्स के पास, पाश्चात्य के पास भी कुछ चीज़ें अच्छी हैं तो उनको अडाप्ट करके क्यों नहीं हम आगे बढ़ सकते अपने समाज में। तो इसलिए ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने किया था। अतिवादी हो गया, यानी कि पूर्ण परिवर्तन नहीं चाहते हैं, नए रिश्तों से धीरे-धीरे शुरुआत करते हैं, जैसे कि यंग बंगाल का आंदोलन हो गया। तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं सामाजिक आंदोलन के पीछे एक स्वरूप की तरह काम कर रहे थे। तो ये था बेसिकली सामाजिक और धार्मिक आंदोलन के पीछे कारण और उनके स्वरूप। तो इस वीडियो में हमने ये समझा। I hope video तुम्हें पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। पहली बार चैनल पे आए तो please visit the channel. If you think it is valuable तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं एंड आने वाले वीडियोस को आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर हिट कर लीजिएगा। ओके, तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Bye bye.